बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक्सेल एक्सीलेंस जी हमारा कंटिन्यू है। आज एक्सेल ट्यूटोरियल लेक्चर 36। अभी हम बिगिनर्स के लिए चल रहे हैं क्योंकि हम अभी इजी स्टेज पे हैं। आज हमने करना है Pivot Table पार्ट वन, जो customize your Pivot Table है, राइट जी। और इसमें हमने आज देखना है इस Pivot Table में जो है जो Customize करना है कि हमने अंडरस्टैंड करना है कि filters, columns, row and value जो है हमने किस तरह से ये बॉक्सेस को यूज़ करना है, और फिर हमने इसको फॉर्मेट कैसे करना है, फिर इसके जो है Pivot Table के स्टाइल्स हम कौन-कौन से ला सकते हैं, और फिर सॉर्टिंग एंड फिल्टरिंग जो है इस डाटा को हम देखेंगे, राइट जी। हम उसी टेबल से कंटिन्यू करते हैं। ये हमारे पास एक टेबल है जिसमें आ, कुछ चीज़ें मैंने ऐड की हैं, कुछ फ़िल्टर चीज़ें कर ली हैं। बहरहाल ये हमारे पास जो है कुछ रेटिंग है, बाकी ये टेबल है। इस पर हम जो है अप्लाई करते हैं। Pivot Table अप्लाई करने के लिए हमें कहाँ जाना पड़ेगा जनाब? हमें जो है इंसर्ट टैब पे जाएंगे। इंसर्ट टैब पे जाके हम जो है Pivot Table पे जाएंगे, क्योंकि बाकी हम रिकमेंडेड Pivot Table पहले कर चुके हैं, राइट। अब हमारे पास एक ये बॉक्स ओपन हुआ है जिसमें हमारे पास जो कह रहा है आपने जो रेंज दी है क्या वो ठीक है, ये रेंज इसने ऑटो सेलेक्ट कर लिया, ये बिल्कुल ठीक है। हमें क्या एक्सटर्नल डाटा यूज़ करना है, अभी नहीं करना है, और हमें न्यू वर्कशीट पे जाना है, अभी हम एग्जिस्टिंग वर्कशीट पे ये काम नहीं करेंगे, राइट जी। उसको ओके प्रेस किया। ओके प्रेस करने के बाद ये मेरे पास एक ब्लैंक जो है वो आ गया Pivot Table. इसमें देखें ये हमारे पास ये फोर बॉक्सेस हैं जिनको हम कहते हैं drag field between areas below. ये वो एरियाज़ हैं जहाँ पर हमने इन फील्ड्स को ड्रैग करके लेके आना है और रिपोर्ट प्रिपेयर करनी है, राइट। तो, तो अब हम देखते हैं कि हमारे पास जो है सबसे पहले हम रोज़ में क्या लेके आते हैं, राइट। मैं ऐसा करता हूँ, रोज़ में हम पहले यहाँ से ड्रैग किया, ड्रैग करने के बाद मैंने ये इसको यहाँ रो में प्लेस कर दिया, राइट जी। अब जो है ये देखें मेरे पास टेबल जो है एस्टेब्लिश होना शुरू हो गया। मैंने कहा जोन भी, मैंने कहा ये देखें ये मैंने क्लिक किया तो ये जोन भी साथ आ गया। मैं कहता हूँ जनाब इसमें आप ऐसा करें सिटीज़ भी ले जाएं। मैंने सिटी पे क्लिक किया, सिटी भी अब यहाँ पर आ गया, राइट। अब जो हमारे पास वैल्यूज़ है, मैं कहता हूँ जनाब आपको क्यों हमने अब लोकेशन चेंज करनी है, तो मैंने ड्रैग किया और इसको वैल्यू मैंने यहाँ प्लेस कर दिया। फिर मैं कहता हूँ जनाब आप फरवरी भी यहाँ पर ले जाएं, आप मार्च भी यहाँ पर ले जाएं, आप अप्रैल भी ले जाएं, आप मई भी ले जाएं, आप जून भी ले जाएं और आप टोटल्स भी ले जाएं, राइट। तो इस तरह से जाके हमने ये सारे के सारे जो है ये टेबल हमारे पास ये बन गया है। ये इसके जो लेवल्स हैं, राइट, इनको हम अगर मैं कोलैप्स कर दूं तो ये, ये फर्स्ट लेवल पे कोलैप्स है, राइट। ये हमारे पास जो है ग्रॉस लेवल पे कोलैप्स हैं, ये सर्विसेज का कोलैप्स कर दिया, इस तरह से मैंने ये इसको कोलैप्स कर दिया, राइट।
ये हमारे पास एक टेबल बन गया। और जैसे अगर आपको याद है कि हम इसको जो मॉडिफाई करेंगे तो अगर हमें ये पता हो कि रिकमेंडेड टेबल हमारा हमने जो सेलेक्ट किया उसको किस तरह से हम चेंज कर सकते हैं, तो ये हम डिस्कस कर लेंगे बाद में। इसकी फॉर्मेटिंग बहुत ज़रूरी है। जैसे मैंने कहा फॉर्मेटिंग का तरीका जैसे एक तो ये है कि जैसे हमें पता है कि हम होम पे जाएं और यहाँ पर जाके कॉमा लगाएं और इसको जो है हम डेसिमल रखना चाहें तो रखें, वरना हम कम कर दें, तो ये हमारे पास ये फॉर्मेट हो गया। मैं इसको थोड़ा सा जूम इन कर लूँ, राइट, मेरे पास जो है। अब देखें मैंने क्या किया, मैं अब जब रिटेलर पर जाऊँगा तो मैंने इसको ओपन किया तो इसने ये हमारे पास जो है ये सेकंड लेवल तक इसको ओपन कर दिया। इसी तरह से जब मैं सर्विसेज पे जाऊँगा तो इसने फिर हमें सेकंड लेवल पे ओपन कर दिया। इस तरह से जब मैं जो है होलसेलर पे जाऊँगा तो सेकंड लेवल पे इसने ओपन कर दिया, राइट। मेरा ख्याल ये अब हमारे लिए विजिबल है। मैं और अगर डाउन जाना चाहूँ तो मैं फर्दर इसको ओपन करूँगा तो ये मेरे पास ये देखें इसने सिटी तक हमें चला गया, क्योंकि हमने यहाँ पर सिटी भी शो किया हुआ था। ये हमारे पास सिटी तक चला गया। और इसी तरह से हम इसको एक्सपेंड कर सकते हैं और कोलैप्स कर सकते हैं, राइट। ये हमारे पास सारा टेबल आ गया। तो this is one thing, right जी। इसको कंटिन्यू करता हूँ। मैं थोड़ा सा क्या करता हूँ, इस शीट का नाम चेंज करता हूँ। मैं कहता हूँ P I T one, right. तो अब इसको मैंने जो है जब ये सेव हो गई तो मैंने ये काम कर लिया। अब मैं क्या करता हूँ कि मैं इसको जो है वो कॉपी करता हूँ। कॉपी करने के लिए हम क्या प्रेस करते हैं, कंट्रोल, और फिर इसको मैंने ड्रैग किया और मैंने इसको यहाँ प्लेस कर दिया, तो मेरे पास ये Pivot Table 2 की फ़ाइल आ गई। अब मैं क्या करूँ, थोड़ी सी इसमें चेंजेस करता हूँ। मैं चेंजेस ये करता हूँ कि मैंने जब यहाँ क्लिक किया मेरे पास फिर ये ऑप्शन हो गया, मैं इसमें फ़िल्टर ऐड करता हूँ, राइट। फिल्टर मैं करता हूँ रेटिंग का, राइट। जैसे मैंने रेटिंग का फ़िल्टर ऐड किया तो अब देखें ये फिल्टर हमारे पास आ रहा है, इसने शो कर दिया कि ये ऑल है। अब रेटिंग हमारे पास क्या थी, हमने कुछ कंपनीज को ए रेट किया हुआ था, कुछ को कंपनीज को बी रेट किया और कुछ को सी रेट किया हुआ है, राइट जी। मैं कहता हूँ जनाब कि मुझे सिर्फ ए रेटिंग कंपनीज की रिपोर्ट चाहिए। ये देखें इसने मुझे वो कंपनीज जो कि ए रेटिंग थी मुझे उसने इसकी रिपोर्ट दे दी है, राइट। अब आप कहें कि यहाँ पर तो कंपनी नज़र नहीं आ रही, तो मैं क्या करता हूँ, मैं ऐसे करता हूँ कि ये कंपनी को मैं ऐसे ड्रैग करता हूँ, ड्रैग करके मैं यहाँ पे इसको यहाँ पे ये ड्रॉप कर देता हूँ, राइट। तो ये इसने हमें कंपनी शो कर दी, राइट। कौन कौन सी जो है वो ए रेटिंग में है और कितनी कितनी उनकी सेल है, राइट। और फिर जो है इसको मैं जनाब कहता हूँ कि आप बी कंपनीज पे चले जाएं, तो इसने बी कंपनीज को जो है कैलकुलेट कर दिया। इसी तरह से मैं चाहूँगा कि इसको आप सी पे चले जाएं, तो इसने ये सी कंपनीज को कैलकुलेट कर दिया। इस तरह से हम यहाँ पर डिफरेंट जो हैं वो फिल्टर्स लगा सकते हैं, राइट। ये अब देखें हमारे पास जो है ये डाटा आ गया है, राइट। अब मैं कहता हूँ कि जनाब अगर आप देखें कि इसको मैं सब यहाँ पर अब डाटा लेके आता हूँ, ऑल ऑल डाटा लेके आए ना, अब ये हमारे पास फुल डाटा आ गया है कि कौन कौन सी कंपनीज हैं, लोकेशन उनकी कौन सी है, कहाँ पे ये काम कर रहे हैं, कितनी कितनी जो है इनको हर मंथ सेल हुई है। अब इसको हमने क्या करना है, अब मैं एक और यहाँ पे यहाँ पे देखें, इसको मैंने इस फिल्टर को मैंने क्लिक किया, कहता जी व्यू फील्ड सेटिंग, मैंने फील्ड सेटिंग मैंने व्यू किया, यहाँ पे सम ऑफ आ रहा जनवरी आ रहा है, राइट। मैं कहता हूँ ना मुझे सम नहीं चाहिए, मुझे आप ऐसे करें कि इसको जो है आप काउंट कर दें, आप मुझे जनवरी की काउंट कर दें, राइट। मैंने ओके किया तो इसने हमें बता दिया कि ये टोटल जो है रिटेलर की जो है वो सेल जनवरी में सोलह हुई है, उसमें ये इसके सारा ब्रेकअप है, नॉर्थ में कितनी हुई है, सेंट्रल में कितनी हुई है, कंपनी वाइज कितनी हुई है, राइट जी। हम इसको थोड़ा सा अगर जो है कोलैप्स कर लें तो हमारे पास ये देखें ये समरी बन जाएगी, राइट। इसको थोड़ा और बड़ा करना चाहिए, और बड़ा कर लूँ मैं। अब मैं चाहता हूँ कि मेरे पास जो है फरवरी जो है इसको भी मैं काउंट में देख लूँ, तो अब मैं ये देखें यहाँ से भी कर सकता हूँ मैं, ये वैल्यू फील्ड सेटिंग इधर भी है, मैं यहाँ पर गया, मैंने ये फरवरी हमसे पूछ रहा है, मैंने कहा मुझे अकाउंट में कन्वर्ट कर दें, इसने इसको अकाउंट में कन्वर्ट कर दिया, राइट। फिर मैं इसी तरह से जो है I can do with the March and so on. तो ये देखिए हमारे पास ये अब सारे के सारे जो है वो काउंट आ डिफरेंट काउंट हैं, डिफरेंट जो आ, हमारे पास जो जोन्स हैं उसमें हमारे पास ये सारे काउंट आ गए। तो हम काउंट में भी जान सकते हैं, हम वैल्यू में भी जान सकते हैं, ठीक है जी। तो अभी मैं क्या करता हूँ, मैं अब इसको एक और जो है वो टेबल क्रिएट करता हूँ, राइट जी। मैंने कंट्रोल का बटन प्रेस किया, इसको मैंने सेट किया, मैंने इसको मूव किया, तो ये मेरे पास आ गया। अब थोड़ा सा सेक ऑफ सिंप्लिसिटी मैं क्या कर रहा हूँ, मैं कुछ इसमें से जो है वो मंथ्स जो है वो रिमूव कर रहा हूँ ताकि मेरे लिए थोड़ी आसानी हो जाए और आपको अंडरस्टैंडिंग भी बेहतर हो जाए। इसमें से सिटी को मैं रिमूव करता हूँ, सिटी को मैंने ड्रैग किया और मैंने रिमूव कर दिया। इसी तरह से मैंने जो है ये जो जून को मैंने रिमूव किया। अब हम एक और काम करते हैं, मैं ऐसा करता हूँ कि मैं जो है जनवरी को एक और बार यहाँ पर ऐड कर देता हूँ। हाँ जी, मैं कहता हूँ जी जनवरी को आप दो दफ़ा ऐड करते हैं यहाँ पर। ये मैंने अब यहाँ पर जनवरी दो दफ़ा ऐड हो गया। अब मैंने दो दफ़ा ऐड क्यों किया, इसका एक रीज़न है। मैं चाहता हूँ कि जनाब ये जो जनवरी है इसको आप क्या करें, इसको आप जो है वो मुझे शो करें, राइट जी, percentage of the grand total, right. मैंने ओके किया। अब देखिए इसने मुझे ये परसेंटेज में शो कर दिया। अब मेरे पास दोनों चीज़ें अवेलेबल हैं, मेरे पास जो है वो फिगर भी अवेलेबल है, मेरे पास जो है ये परसेंटेज में भी अवेलेबल है। राइट जी, मैं देखूँ ये रिटेलर ये है और मेरे पास इसका सर्विसेज मेरे पास ये हैं, मैं इसको जो है वो कोलैप्स कर रहा हूँ, ये यहाँ पास है। अब for the sake of simplicity मैं यहीं पर इस पर भी जो है यही अप्लाई करता हूँ कि मुझे ना आप जो है क्या करें, मुझे आप इसको परसेंटेज में शो कर दें, राइट, ओके। और मैं कहता हूँ इसको भी आप मुझे परसेंटेज में शो कर दें, राइट। अब मेरे पास ये सब परसेंटेज में आ गई है। जनवरी को मेरे पास जो है मैंने दो दफ़ा लिया था, तो यहाँ भी हम दो दफ़ा ले सकते हैं। मैं इसलिए जानबूझ के इसको कर रहा हूँ ताकि हमें जो है वो अंडरस्टैंडिंग में मसला ना आए, राइट जी। ये मैंने कर्सर इसको यहाँ पर रखा है, इसको मैं थोड़ा सा और बड़ा कर देता हूँ। मैं इसको कहता हूँ जी मुझे जो है आप सॉर्ट कर दें, जो हाईएस्ट कंट्रीब्यूटर है वो टॉप पे आ जाए, जो लोएस्ट है वो एंड पे चला जाए। मैंने इसको इधर क्लिक किया, मैंने इसको यहाँ पे किया, मैंने कहा इसको आप सॉर्ट करें, कहा जी स्मॉलेस्ट टू लार्जेस्ट, मैं कहते हैं लार्जेस्ट टू स्मॉलेस्ट कर दें। ये देखिए अब इसने क्या किया कि होल सेलर इसने मुझे टॉप पे शो कर दिया जो सबसे ज़्यादा कंट्रीब्यूट कर रहा था, सेकंड उसने रिटेलर को शो कर दिया, और थर्ड उसने हमें क्या किया कि हमारे उसने सर्विसेज को शो कर दिया, राइट जी। तो ये हमारे पास इस तरह से हम सॉर्टिंग कर सकते हैं। हमारे पास और बहुत से ऑप्शन है, राइट जी। हम आहिस्ता आहिस्ता जो है सब जो है उसको डिटेल से देखेंगे, लेकिन अभी हमारे पास जो है जो हमने देखा, अभी हमने ये फ़िल्टर देख लिया और हमने ये परसेंटेज देख ली। अब ये हम जैसे जैसे अगर मैं चाहूँगा तो मैं चाहता हूँ मुझे सिर्फ परसेंटेज एक ही चाहिए तो मुझे वो एक ही परसेंटेज दे देगा, राइट जी। मुझे जो है अगर वो चाहिए, कहते हैं अगर बी की चाहिए तो वो बी की परसेंटेज दे देगा मुझे, एंड सो ऑन, राइट। मैं फिर ऑल वापस आता हूँ तो यहाँ पर ऑल हो जाएगा।
अब एक और चीज़ है कि यहाँ पर देखें दो हमारे पास आ रहे हैं, Pivot Table टूल्स में आ रहे हैं। एनालाइज है, एनालाइज में डिफरेंट ऑप्शन है, ये हम जो है इंशाल्लाह नेक्स्ट लेक्चर में करेंगे। जो है स्लाइसर कैसे यूज़ करना है, फिर जो है हमें अगर रिफ़्रेश करना पड़ता है डाटा तो रिफ़्रेश हम कर देंगे, और अगर डाटा को चेंज करना है तो हम डाटा चेंज भी कर सकते हैं। आगे हम मॉडिफाई करेंगे, किस तरह से मॉडिफाई करना है हमने। तो अभी मैं डिज़ाइन पे जाता हूँ। डिज़ाइन पे हमारे पास ये है कि हमें रो के हेडिंग चाहिए या नहीं चाहिए, कॉलम चाहिए या नहीं चाहिए, राइट जी, कॉलम हेडिंग चाहिए या नहीं चाहिए। तो ये सारी चीज़ें हमारे पास, ब्लेंडेड रो चाहिए तो रो आ जाएंगे हमारे पास, ब्लेंडेड कॉलम चाहिए तो कॉलम आ जाएंगे हमारे पास, राइट। ये डिफरेंट डिज़ाइन है हमारे पास, हम जो चाहें इसमें सेलेक्ट कर लें, जो आपको पसंद हो आप सेलेक्ट कर सकते हैं, राइट। तो ये मैं साथ साथ शो कर रहा है। ये डिफरेंट हमारे पास ऑप्शन, जैसे पहले हमने टेबल में पढ़ा था, तो ये ऑप्शन हमारे पास अवेलेबल है, हम इसको हर तरह से चूज़ करके यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं, राइट। ये this is optional, मैं इसलिए बता दिया कि खूबसूरती तो बहुत ज़रूरी होती है, आपको पता है शो करने के लिए। तो ये, ये इसको मैंने ओके कर दिया जी, राइट। तो ये हमारे पास डिफरेंट चीज़ें जो मैंने इन शॉर्ट आपसे डिस्कस की है, इसको हम आगे कंटिन्यू करेंगे इंशाअल्लाह ताला। तो अभी हमने स्लाइसर देखना है। Thanks for watching, your comments are awaited. बहुत शुक्रिया, अस्सलाम वालेकुम।